iQOO Neo 7 Pro 5G और OnePlus Nord 3 5G ये दोनों स्मार्टफोन तीस हज़ार की रेंज में आने वाले बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन हैं। लेकिन जब बात हो इन दोनों में से किसी एक स्मार्टफोन को सेलेक्ट करने की, तो इन दोनों में से आपको कौन सा फ़ोन सेलेक्ट करना चाहिए ये मैं आपको बताऊंगा आज की इस वीडियो में, क्योंकि वीडियो में हम इन दोनों स्मार्टफोन को कंपेयर करने वाले हैं। तो वीडियो में मेरे साथ एंड तक बने रहिए और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आगे बढ़ने से पहले इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। OnePlus Nord 3 5G में आपको 1080 पिक्सल्स रेजोल्यूशन और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ 6.74 इंच की एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। डिस्प्ले में आपको HDR10 plus और सिक्योरिटी के लिए ड्रैगन ट्रेल ग्लास का सपोर्ट मिलता है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है जो कि 1450 निट्स है और टच रिस्पॉन्स भी अच्छा है जो कि 240 हर्ट्ज है। इसमें आपको अडेप्टिव रिफ्रेश रेट मिलता है जो कि 40 हर्ट्ज से 120 हर्ट्ज तक है। iQOO Neo 7 Pro 5G में आपको 6.78 इंच की फुल HD plus display मिलती है जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 300 hertz touch sampling rate support करती है। डिस्प्ले में आपको 1300 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है, साथ में HDR10 का सपोर्ट मिल जाता है। तो ओवरऑल इसमें आपको काफ़ी अच्छी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले की ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है, टच रिस्पॉन्स अच्छा है और डिस्प्ले का साइज भी बड़ा है, इसलिए वीडियो देखने का एक्सपीरियंस इसमें आपका जो है वो बहुत अच्छा रहने वाला है। अब बारी आती है चिपसेट की। OnePlus Nord 3 5G में आपको MediaTek का डायमेंशन 9000 चिपसेट मिलता है। फ़ोन में आपको सोलह G B L P D D R five X RAM और दो सौ छप्पन G B U F S three point one storage मिलती है। ये phone Android 13 based Oxygen O S three point एक पर चलता है, लेकिन अगर आप इसे आज की डेट में बाय करते हैं तो इसमें आपको एंड्रॉयड 14 देखने को मिलेगा। इसमें आपको तीन साल के मेजर अपडेट और चार साल के सिक्योरिटी अपडेट मिल जाते हैं। बात करें गेमिंग की, तो गेमिंग परफॉर्मेंस आपको इस फ़ोन में बहुत अच्छी देखने को मिलती है। इसमें आप हाई ग्राफिक्स पर लंबे समय तक गेमिंग कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा देर तक नहीं। iQOO Neo 7 Pro 5G में आपको Snapdragon 8 plus Gen 1 processor मिलता है जो कि फोर एन एम का काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है। इसमें आपको बारह जी बी तक L P D D R five RAM और दो सौ छप्पन जी बी तक U F S three point one storage मिलती है। परफॉर्मेंस की बात करें तो गेमिंग के लिए फ़ोन काफ़ी अच्छा है। इसमें आप हाई ग्राफिक्स पर लंबे समय तक गेमिंग कर सकते हैं। तो जहां तक गेमिंग परफॉर्मेंस की बात है तो iQOO Neo 7 Pro 5G में आपको आउटस्टैंडिंग गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। कैमरा सपोर्ट की बात करें तो Nord 3 में आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलता है। फ़ोन में 50 मेगापिक्सल का वाइड लेंस मिलता है जो कि ओ I S support के साथ आता है। दूसरा 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है और तीसरा 2 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिलता है। फ्रंट में सेल्फी और वीडियो कॉल के लिए इसमें आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। इसका कैमरा दिन की रोशनी में अच्छा काम करता है। इसमें आपको लो लाइट फोटोग्राफी भी बहुत अच्छी देखने को मिलती है। वीडियोग्राफी की बात करें तो इसके रियर कैमरे से आप 4K video को 60 FPS पर शूट कर सकते हैं और फ्रंट कैमरे से आप 1080 पिक्सल वीडियो को 30 FPS पर शूट कर सकते हैं। iQOO Neo 7 Pro 5G में भी आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप मिलता है। फ़ोन में 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, और 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर मिल जाता है। सेल्फी और वीडियो चैट के लिए इस फ़ोन में आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। इसकी कैमरे की परफॉर्मेंस अच्छी है, डे लाइट में इसका कैमरा अच्छे से परफॉर्म करता है। बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की तो इसके कैमरे से आप 4K video को 60 FPS पर शूट कर सकते हैं। बैटरी की बात करें तो OnePlus Nord 3 5G में आपको 5000 mAh की बैटरी मिलती है, साथ में 80 वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है। iQOO Neo 7 Pro 5G में आपको 120 वाट फ्लैश चार्ज सपोर्ट के साथ 5000 mAh की बैटरी मिलती है और चार्जिंग के लिए इसमें आपको USB type C port मिल जाता है। अब बारी आती है कि दोनों में से आपको कौन सा फ़ोन बाय करना चाहिए, और अगर आप किसी स्मार्टफोन पर तीस या पैंतीस हज़ार रुपये खर्च कर रहे हैं तो आपको दोनों में से iQOO Neo 7 Pro 5G को गेमिंग के लिए कंसिडर करना चाहिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो जाने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।